हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Safety Gyan में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है इंस्पेक्शन ऑफ स्कैफोल्ड मटेरियल्स। यदि आप स्कैफोल्ड मटेरियल्स का इंस्पेक्शन कैसे करें के विषय में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आपके लिए Scaffolding के विषय में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए इस वीडियो को देखने से पहले हमारा video scaffolding, scaffolding hazards, scaffolding components, scaffolding bracing, scaffolding tie and ladder safety ज़रूर देखें। इन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब यहाँ सवाल ये उठता है कि Scaffolding मटेरियल का इंस्पेक्शन कैसे करें, इसकी जानकारी होना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यदि हमें Scaffolding मटेरियल का इंस्पेक्शन कैसे करें के विषय में सही जानकारी नहीं रहेगी तो हम Scaffolding Materials के डिफेक्ट्स की पहचान नहीं कर पाएंगे और डैमेज या डिफेक्टिव मटेरियल से Scaffolding Erection होने से Scaffolding को स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, जिससे Scaffolding कोलैप्स होने या Incident होने का चांस ज़्यादा रहेगा। Scaffold tube, steel tube. Scaffold tube का प्रयोग Erection में करने से पहले यह इंश्योर करना चाहिए कि स्कैफोल्ड ट्यूब Safety स्टैंडर्ड के रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा है या नहीं। स्कैफोल्ड पाइप BS 1139 या EN 39 या IS 1161 के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना चाहिए। Scaffolding पाइप का ग्रेड YST 22 से कम नहीं होना चाहिए। पाइप लेंथ 6.4 मीटर या एज पर रिक्वायरमेंट होना चाहिए। वेट अप्रॉक्सीमेट 20 kg for 6 metre होना चाहिए। Nominal bore 40 mm, OD 48.3 mm, thickness 2.9 mm या 3.2 mm या 4 mm होना चाहिए। Scaffolding के लोड कैरी करने का एबिलिटी उसके ट्यूब का स्ट्रेंथ और कंडीशन पे डिपेंड करता है, इसलिए Scaffolding ट्यूब स्ट्रेट होना चाहिए, free from crack, splits, bad dents, excessive corrosion तथा प्रत्येक एंड पे स्क्वायर कट एंड क्लीन होना चाहिए। यदि आपको नीचे दिए गए कंडीशन में से कोई भी कंडीशन दिखाई दे तो Scaffolding ट्यूब को रिजेक्ट या रिप्लेस कर देनी चाहिए। फ्लेम कट, यदि Scaffolding पाइप फ्लेम कट हो तो उसे रिमूव या रिप्लेस कर देना चाहिए। बर्ड ट्यूब, यदि Scaffolding ट्यूब बर्ड हो तो उसे रिप्लेस कर देना चाहिए। स्प्लिट एंड ट्यूब, यदि Scaffolding पाइप का एंड स्प्लिट हो तो उसे रिप्लेस कर देना चाहिए। एंगल कट, यदि Scaffolding पाइप एंगल कट हो तो उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए। बेंट ट्यूब, यदि Scaffolding ट्यूब बेंट हो तो उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए।
मशरूम हेडेड ट्यूब्स, यदि Scaffolding पाइप मशरूम हेडेड हो तो उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए। स्कैफोल्ड कपलर और फिटिंग, अब हम Scaffolding कपलर या फिटिंग के विषय में डिस्कस करेंगे कि कौन सा Scaffolding कपलर का कितना सेफ वर्किंग लोड यानी एस डब्ल्यू एल होता है तथा कौन सा कपलर किस प्रकार के लोड को बियर करता है। राइट एंगल कपलर ट्यूब को स्लिप होने से रोकता है तथा ट्यूब के ऊपर स्लिप की वजह से पड़ने वाले लोड को बियर करता है। उसका स्लिप रेजिस्टेंस या S W L six point three K N या नाइन पॉइंट थ्री के एन होता है। स्विवल कपलर ट्यूब को स्लिप होने से रोकता है तथा ट्यूब के ऊपर स्लिप की वजह से पड़ने वाले लोड को बियर करता है। उसका स्लिप रेजिस्टेंस या S W L five point three K N होता है। पुटलग और सिंगल कपलर ट्यूब को पुल होने से बचाता है तथा ट्यूब के ऊपर पुल होने की वजह से पड़ने वाले लोड को बियर करता है। उसका S W L zero point five three K N होता है। स्लीव कपलर ट्यूब के ऊपर टेंशन से पड़ने वाले लोड को बियर करता है। उसका S W L three K N for tension and zero point five nine K N per metre for bending होता है। पुट लग एंड शियर लोड को बियर करता है। उसका S W L one point one two K N होता है। Adjustable base plate axial load को बियर करता है। उसका S W L thirty K N होता है। Scaffolding कपलर्स और फिटिंग जो ब्रिटिश स्टैंडर्ड के अनुसार टेस्ट किए गए हैं उन्हें B S one one three nine E N seven four section two point two one nine nine one को कंप्लाई करना चाहिए। स्कैफोल्ड कपलर, यदि आपको नीचे दिए गए कंडीशन में से कोई भी कंडीशन दिखाई दे तो स्कैफोल्ड कपलर को रिप्लेस या रिमूव कर देनी चाहिए। बैडली रस्टेड, यदि स्कैफोल्ड कपलर पूरी तरह से रस्टेड हो गया हो तो उसका प्रयोग Scaffolding Erection में नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस या रिमूव कर देनी चाहिए। बेंड और ट्विस्टेड, यदि स्कैफोल्ड कपलर बेंड या ट्विस्ट हो गया हो तो उसका प्रयोग Scaffolding Erection में नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस या रिमूव कर देना चाहिए। थ्रेड डैमेज, यदि स्कैफोल्ड कपलर का थ्रेड डैमेज हो गया हो तो उसका प्रयोग Scaffolding Erection में नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस कर देना चाहिए। एविडेंस ऑफ हीट डैमेज, कभी-कभी Scaffolding प्लेटफॉर्म का प्रयोग वेल्डिंग या गैस कटिंग के लिए किया जाता है, जिससे हॉट स्पैटर Scaffolding पाइप या कपलर के ऊपर गिरता है, या वेल्डिंग करने के समय वेल्डिंग का रड या होल्डर Scaffolding पाइप या कपलर से टच हो जाता है, जिसकी वजह से Scaffolding पाइप या कपलर मेल्ट हो जाता है। यदि इस प्रकार का कोई भी डैमेज आपको दिखाई दे तो उस कपलर का प्रयोग आपको Scaffolding Erection में नहीं करना चाहिए तथा उस Scaffolding पाइप या क्लैंप या कपलर को आपको रिप्लेस कर देनी चाहिए। स्कैफोल्ड जाली, यदि स्कैफोल्ड जाली पूरी तरह से रस्टेड हो गया हो तो उसको रिप्लेस कर देनी चाहिए।
यदि स्कैफोल्ड जाली बेंड या ट्विस्ट हो गया हो तो उसका प्रयोग Scaffolding Erection में नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस कर देना चाहिए। स्कैफोल्ड बोर्ड या प्लैंक, नीचे दिए गए कंडीशन में से कोई भी कंडीशन यदि आपको दिखाई दे तो Scaffolding प्लैंक को रिमूव या रिप्लेस कर देनी चाहिए। रैप्ड बोर्ड या प्लैंक, यदि प्लैंक रैप्ड हो तो उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए। ट्विस्टेड बोर्ड या प्लैंक, यदि प्लैंक ट्विस्ट हो गया हो तो उसे रिमूव या रिप्लेस कर देनी चाहिए। स्प्लिट बोर्ड या प्लैंक, यदि प्लैंक स्प्लिट हो गया हो तो उसका प्रयोग Scaffolding Erection के लिए नहीं करना चाहिए तथा उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए। ब्रोकन बोर्ड या प्लैंक, यदि प्लैंक ब्रोकन हो तो उसे रिप्लेस कर देनी चाहिए। डैमेज हुप आयरन, यदि हुप आयरन डैमेज हो गया हो तो उस प्लैंक को रिमूव कर देनी चाहिए। Common defects in scaffolding plank, यहाँ Scaffolding प्लैंक के कुछ कॉमन डिफेक्ट्स नीचे दिए गए हैं। यदि इनमें से कोई भी डिफेक्ट्स आपको दिखाई दे तो उसे रिप्लेस या रिमूव कर देनी चाहिए। Bow, crook, kink, cup, twist. Scaffold base plate, यदि स्कैफोल्ड बेस प्लेट का शंख बेंड या ट्विस्ट हो गया हो या बेस प्लेट पूरी तरह से रस्टेड हो गया हो तो उसे हमें रिप्लेस कर देनी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं, कमेंट करें। यदि आपको Safety से रिलेटेड किसी अन्य टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो वो भी कमेंट में लिखें, हम आपके लिए उस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching and your support.